नमस्कार दोस्तों, आपके अपने शो taxbulletin 24 में मैं caharishgaur आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ चर्चा करेंगे उस एग्जम्पशन पर जिसके अंतर्गत incometax में सैलरीड क्लास एसएससी को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कई बार वो गलत डिडक्शन क्लेम कर लेते हैं और कई बार वो डिडक्शन क्लेम ही नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनका incometax ज्यादा पे हो जाता है। तो दोस्तों, आप हमारी इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे HRA के बारे में। जी हां, house rent allowance. House rent allowance एक ऐसा सेक्शन है जो ज्यादातर सैलरीड क्लास एम्प्लॉइयों के सामने आता है और उन्हें उसकी डिडक्शन पाने का मौका प्राप्त होता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें। बात करेंगे सेक्शन 10(13A के बारे में, जो HRA के अगेंस्ट एग्जम्पशन का प्रावधान बताता है। मतलब सेक्शन 10(13A जिसने कहा कि आपको कितने क्वांटम की छूट दी जाएगी HRA के अगेंस्ट। तो यहां पर incometax एक्ट के अंतर्गत तीन बातें बताई गई और तीनों बिंदुओं में से जो सबसे कम होगा उसकी आपको छूट प्रोवाइड करा दी जाएगी आपके HRA के अगेंस्ट। वो तीन कौन कौन सी बातें हैं? सबसे पहले उन्होंने कहा एक्चुअल HRA received. जी हां, अगर आपको एक्चुअल HRA received हुआ है तो उसको देखेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे 40% ऑफ सैलरी। 40% ऑफ सैलरी, अगर आप नॉन मेट्रो सिटीज में रहते हैं तो आपकी 40% सैलरी देखी जाएगी और अगर आप मेट्रो सिटीज में रहते हैं तो आपकी 50% सैलरी देखी जाएगी। सैलरी के अंदर शामिल किया जाएगा basic salary plus dearness allowance. साथ ही साथ तीसरा पॉइंट जो इन्होंने बताया, उसमें उन्होंने कहा कि आप excess of rent paid over 10% of salary. जी, ये थोड़ा टेक्निकल पॉइंट है, तो इसको हम इस तरीके से जान सकते हैं, आपने जितना रेंट पेड किया उसमें से माइनस कर दीजिए 10% of salary. Salary means basic plus DA. जी हां, सैलरी का मतलब यहां पर भी बेसिक प्लस डीए और बाकी किसी भी अलाउंस को, किसी भी मॉनेटरी बेनिफिट को शामिल नहीं किया गया है। बेसिक सैलरी लेनी है और डीए शामिल करना है। इन दोनों को शामिल करते हुए उसका 10% निकालिए और आपने जितना भी रेंट पेड किया है उस रेंट पेड में से पूरे साल में जो भी आपने रेंट पेड किया उस रेंट में से 10% ऑफ सैलरी माइनस कीजिए और जो बचेगा उस वैल्यू को कंपेयर कीजिए with the previous two. Previous two कौन कौन सी हैं? आपका एक्चुअल HRA received और साथ ही साथ 40 या 50% ऑफ सैलरी। तो अब हमारे पास में तीन अमाउंट रिसीव हो गई हैं। पहली एक्चुअल hra received, दूसरी 40 या 50% ऑफ सैलरी और तीसरी excess of rent paid over 10% of salary. अब इन तीनों में देखा जाएगा कौन सी वैल्यू सबसे कम है। जो वैल्यू इनमें सबसे कम होगी, जी हां, लीस्ट ऑफ the following, जो भी कम होगी उसकी छूट दी जाएगी आपको अंडर सेक्शन 10(13A। किस वैल्यू के अगेंस्ट आपको ये छूट मिलेगी? वो वैल्यू है आपकी, आपको जो hra received हुआ है अपने एम्प्लॉयर से ड्यूरिंग the year. इसका मतलब यह हुआ, एक प्रीवियस ईयर में एक एम्प्लॉय को जो उसके एम्प्लॉयर से hra received होता है, उस hra में से आपको सेक्शन 10(13A के अकॉर्डिंग छूट प्रोवाइड करा दी जाएगी, वो आपको डिडक्शन मिल जाएगी। अब उसके बाद जब ये छूट मिल जाएगी तो कई लोगों के दिमाग में यह सवाल आता है कि क्या हमें जो hra मिल रहा है और उसके अगेंस्ट जो हम ये छूट ले रहे हैं, क्या इस छूट के साथ साथ हमने मकान को बनाने के लिए या मकान को खरीदने के लिए जो बैंक से लोन लिया हुआ है, क्या उसके इंटरेस्ट की छूट भी हमें मिल जाएगी? तो इसका जवाब है जी हां, आपको आपके इंटरेस्ट की छूट पर कोई भी असर नहीं पड़ता है आपके hra की एग्जेम्पशन के साथ। तो आपको hra की एग्जेम्पशन भी मिलेगी और साथ ही साथ आपको आपके इंटरेस्ट की छूट भी प्रोवाइड हो जाएगी। ये incometax एक्ट में दोनों के दोनों छूट आपको मिल जाएंगी। उसके अलावा कई बार यह सवाल भी हमारे सामने आता है कि क्या मैं जो रेंट पेड करता हूं उस रेंट के लिए मुझे अपने लैंडलॉर्ड का पैन नंबर की जरूरत पड़ने वाली है? तो यहां आपको बता दें दोस्तों, अगर आपने एक साल में 1 लाख रुपए से ज्यादा का किराया पे किया है तो आपको पैन कार्ड की जरूरत पड़ेगी अपने लैंडलॉर्ड के। उसके अलावा एक सवाल यह भी उठता है कि मेरा लैंडलॉर्ड एनआरआई है, तो यहां पर कहा गया कि अगर आप किसी एनआरआई लैंडलॉर्ड को किराया पे करते हैं, जो आपने किराया पे किया, आपका मकान मालिक एनआरआई है, तो आपको 30% के रेट से टीडीएस काटकर उसे किराया पे करना होगा, जिसके लिए ऑब्वियस बात है आपको पैन कार्ड की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अलावा एक सवाल यह भी उठता है कि मुझे hra रिसीव नहीं होता लेकिन मैं रेंट पे करता हूं, तो क्या उस पेड रेंट की छूट भी मुझे मिल जाएगी? तो दोस्तों इसके लिए आपको hra में तो नहीं, सेक्शन 10(13A में तो नहीं, लेकिन इसके अलावा एक सेक्शन है सेक्शन 80GG, जिसके अंतर्गत आपको आपके द्वारा पे गए किराए की छूट मिल जाती है। सेक्शन 80GG से रिलेटेड हम अपनी किसी और वीडियो में आपके साथ चर्चा करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि सेक्शन 80GG के अंतर्गत कितनी क्वांटम है जिसकी आपको छूट दी जाएगी जो आपने किराया पेड किया है। यहां पर हम बात कर रहे हैं हाउसरेंटallowance के बारे में। तो हाउसरेंटallowance में क्वांटम हमने आपको बता दी है। क्वांटम क्या होगी? क्वांटम होगी list of the following. Number 1 actual HRA received, number 2 40% या 50% ऑफ सैलरी, और number 3 excess of rent paid over 10% of salary. तो तीनों में से जो भी कम होगा उसकी आपको छूट मिल जाएगी against HRA received from the employer. आइए दोस्तों अब बात करते हैं एक एग्जाम्पल की। एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि hra की कितनी छूट एक सैलरीड एम्प्लॉय को दी जाएगी उसके एक्चुअल hra received के अगेंस्ट अंडर सेक्शन 10(13A में। तो दोस्तों सपोज कीजिए एक एम्प्लॉय है मिस्टर राम। मिस्टर राम को जो सैलरी मिल रही है वो सैलरी मिल रही है 50,000 रुपए पर मंथ। 50,000 पर मंथ उन्हें सैलरी मिल रही है। इसका मतलब 6 लाख पर एनम वो सैलरी पा रहे हैं। अब इसके साथ साथ उन्हें hra जो मिल रहा है वो hra मिल रहा है 10,000 रुपए पर मंथ। तो इस तरीके से उनका hra 1,20,000 हुआ। लेकिन उन्होंने एक मकान किराए पर लिया हुआ है जिस मकान के लिए वो 12,000 रुपए पर मंथ पे करते हैं। इसका मतलब यह है कि उन्होंने 1,44,000 रुपए 1,44,000 ईयरली रेंट पेड किया, लेकिन आपको जो hra received हुआ वो hra received हुआ 10,000 रुपए पर मंथ के हिसाब से 1,20,000 रुपए। तो आप कितनी छूट दी जाएगी इस एम्प्लॉय को, इसकी कैलकुलेशन करते हैं। तो 6 लाख का 10% 60,000 रुपए और एक्चुअल रेंट पेड हुआ 1,44,000 रुपए। तो 1,44,000 माइनस 60,000, तो एक तरीके से 84,000 रुपीस। एक तो ये अमाउंट हमारे पास निकल कर आई।
दूसरी अमाउंट एक्चुअल HRA received 1,20,000 रुपए, 1,20,000, क्योंकि 10,000 के हिसाब से उसे 1,20,000 का HRA received हुआ था, तो 1,20,000 दूसरी अमाउंट निकल कर आई। और उसके अलावा अगर वो मेट्रो सिटीज में रहता है तो 50% ऑफ the basic salary जो 3 लाख रुपए बनता है, क्योंकि 50,000 रुपए पर मंथ से 6 लाख रुपए टोटल सैलरी है और उसका 50% 50,000 रुपए। और अगर वो नॉन मेट्रो सिटीज में रहता है तो 40% ऑफ the salary, इसका मतलब 6 लाख का 40% 2,40,000 रुपए। तो तीनों अमाउंट में कंपेयर करते हैं, 2,40,000 रुपए, उसके अलावा 84,000 रुपीज और उसके अलावा actual HRA received it means 1,20,000। तीनों में जो सबसे कम अमाउंट निकल कर आई वो 84,000 रुपीज निकल कर आई। इसका मतलब यह है कि मिस्टर राम को जो सेक्शन 10(13A के अंतर्गत छूट दी जाएगी उसके एक्चुअल HRA receive के अगेंस्ट वो होगी 84,000 और उसके हाथ में जो टैक्सेबल HRA होगा वो होगा 1,20,000 माइनस 84,000 इक्वल टू 36,000 रुपीज, जो उसकी सैलरी के अंतर्गत जोड़ा जाएगा, उसकी ग्रॉस टोटल इनकम में जोड़ा जाएगा और जिसके ऊपर उस एम्प्लॉय को टैक्स देना होगा। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आपको HRA से रिलेटेड ये प्रोविजन समझ आ गया होगा। और ज़्यादा क्लैरिफिकेशन के लिए हमारे कमेंट बॉक्स में आप हमें लिख सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए और taxbulletin ऐसे ही देखते रहें। Thank you, thank you very much.